नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एशड़ी आयस परिवार के अंदर जहां पर जो है डेली आप लोग पो जो है मेंस प्रोग्राम के तहर डेली आपको उसके पैक्टिस रहा जाती है किस चीज की हिस्ट्री के क्षिशन की और पॉलिटिक के क्षिशन की पैक्टिस होती ह है तो कभी फिश्टरी कुष्टन की पैक्टिस हुए आपके मज़े आ रहे हैं चीजे मिल रही है और असानी से मिल नहीं है जो आप से अच्छे तरीके से उस बनने को भी थोड़ा सा अच्छा महसुस हो रहा होगा इसने भी सिरुवात कि जिसको लगता है कि क्या मैं पर दो वह नहीं हो रहा है तो आसान से जीरो से अट कोटे उस तर्फ करना सिखेंगे हो सारे पॉंट अपने पास लेंगे हैं हर टोपिक को कवर कर लेंगे और उस तरीके से जो एक्जाम में आने बाला शिदा अनसा राइटिंग है और प्लीज व्यू देखकर जज्ज ना इस तरह के विव आते हैं, मानते हैं, मंगर आज यह आप आज यह मानते हैं कि निका विव हो, वो सकता है, content भी छोटा हो, तो कल मान लीजे, content खराब हो, वहाँ पर एक लाग विव हो, तो क्या आप लगेगा कि content खराब है, क्या आप जज्ज करेंगे नहीं, तो please content को जज्मि जा रहे हैं, इसके अंदर history और quality cover हो रही है, उदर जो है, जिस वन, टू, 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 जो आती है, वहाँ पर तीनों, जो चारों जिस हैं, उनके question ले जाते हैं, और daily cover घराए जाते हैं, हमाँ आप practice कराए जात answer rating यहाँ पर होने वाली है, आपको कसी coaching की जोट नहीं पढ़ रही है, तो इस program में आपको बहुत कुछ मिनने वाला है, तो आईए सरुवात करते हैं, आईए question की ओर चलते हैं, question में पूछ गया है कि भारतिय संतंतर संग्राम में महात्मागान दे, एक नाम सुनते ही आपक और उनकी जो आपको बहुत करनी है, और उनकी जिकर करना है, कि कैसे हैं, और दूसरे बात क्या है, यानि की पहले जो लिखना है, इसके सिबाद करते हुए महاتंमागानी के योगतान के बाड़े में हलका सा जिकर करना है उसके परस्ट में लेक्ति जिकर करते हुए उसकी फरस्ट में लेकर्शन समझ जाते हैं सब्सक्राइब करते हैं मातमा गानी ने ब्रिटिस ओपनेशिक सासम के विरुट जो है बारती संदम्ता आंदोलंग में महत्रपुन रुमी का निभाई थी एक परमुक वैक्ति के रूप में उबरे और एह इंसक समीनिया अवग्या के अपने सिद्धान्तों के लिए जाने गई ऐसे आप परशुनली स्थुवार कर सकते ऐसे आप किसी इंसान के बारे में हो सकता है मातमा गानी के बारे में ना हो किसी आन्य वेक्ति के बारे में पूचा ही जाता है कुस्ष्ण आते ही है निभसने वारा आथ आप इनकी युद्दान की आप करते हैं इस वेक्ति के बारे में हमने जान लिया अगर चाजब गया गांदी ने बस 1930 में नमक मार्श सहित कहीं जो हैं सखल अभियान का नेतरतव किया था जिसमें उन्होंने क्या है उनके अनुवाईयों ने नमक उत्पादन पर ब्रिटिस का लिए एक अधिकार था उसका विरोध करने के लिए अरव सागर तक मार्श किया था ठीक है और इस अ बारे में एक जिकर पहल गया और उनकी कई अन्य से भलताई भी थी उनके बारे में उच्छतर पहल गया इसे बीवदां के बारे में चार्चा करते हुए आगे पढ़ सकते हैं उस तीस्टी और जो में जो है कि अंदर पूछा गया है वाई ये विचार दहराएं और उनकी सबसे पहले उनकी विचार दहरा क्या थी जो फेमस है एह इंसा गांदी का एह इंसा का जो दर्सन है उनकी राजनितिक और समाजिक मानने अताव के मूंड में था उनका मानना था कि हिंसा केवल अधिक हिंसा को जनम देती है और एह निसक परतिरोज समाज में बदलाव नान गांदी का एक अधिक पर्भावी तरीका है गांदी के एह इंसा तरश्टी को ने विश्व भर में कई अन्य नावरिक और अधिकारों और मुक्ति आंदुन को परभावित किया तो हमने एक पॉइंट बीबात कर ली वह क्या थी इंक विचार दारा अहिंसा के बात कर ली त परतिरोथ का एक तरीका था जिसे गांदी ने ठिकिया था जिसका भारत में संतरता सगराब में बड़े पैमाने पर उप्योग किया गया था जिसने में मोर्डनिश्टी पर प्रड़ा है तो वह समझता हुआ कि सत्यक्रा का मतलब क्या है इसमें अन्यायपुन कानूनों और दमनकारी नीट्यों को चुनोती देने के लिए समीनिया अवग्या हर्ताल वहिसकार वे अन्य एहिंसत सादमों को उप्योग किया जाना इसमें सामिल था सत्य करेका उधिस से जो है उच्पिडन करता हो कि हर्ते को परिवर्टित करना अता बन या जवर्दस्ति के बजाए जो यानकी एसा योग की पारें बात करेंगे उसके बर्डे रूप में बताएं कि उनका यूज़ आप कन सकते हैं और कहां किया क्या एसा योग का उनका माना था कि एक अन्य रहणी थी थी ती उनकी इसका उप्यों जो है गहाणी बहुतिस सत्ता को चुनोती देने के लिए करत कोई भी चीट में आपका सायोग करेंगे हैं और वो कहां कहां पर सिमाल लगे कि वो आपको पता ही अगला क्या है समीने अवग्या जो एहिंसत प्रतिरोत का ही एक रूप था जिसमें कहें कानुनों विनेमों को तोड़ना और उन कारियों के प्रिणाम सरूप स्विकार करना सामिल था गांधी ने वर्ष 1930 में नमक मार्च का नेतरत्व किया जिसमें उन्हें हजारों अन्यायों ने बिर्टिस नमक कानुन अवहिलना के करम में अपना नमक बनाने के लिए अरवसाज तक मार्च किया था आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं मिसकर्स में हम क्या लिख सकते हैं वो पॉइंट वो जो वर्ड उनकी विचार दहार आएं उनकी रण्यायों के बात हम कर चुके हैं वर्ड टू वर्ड हमने चीजिए लिए हिंसा हो सत्यक्रेव हो या ऐसा ही योग ह पॉइंट जो उनकी विचार दहार आये थे उनकी रण्यतिया था उनके कैसे उसमें क्या छह रहापर इस्तिमाल की उसका जिकर पर पर जिकर करते हुए हूं उन्ол को हमने रख गया है अब पात करते हैं इसकर्स में क्या लिख सकते हैं बहरती संतर्था संग्राम में महतमा गांधी को योवदान है वो एतू लिये था, अहिंसा सुविन्या अवग्या के उनके दर्शन और ऐसे योग को सुविन्या अवग्या की उनकी रन्नी थी नेततों में भारतिय जन्ता का एक जूट करने के साथ ब्रीटिसों को भारतिय की मांगों को मानने के लिए मजबूर किया था गांधी की विरास्थ है आज भी 200 लोगों को न्याय और समतर्ता के लिए नर्ने हितु प्रेदित करती है आए आगे पढ़ते हैं ऐसे आप ववस्था को आकार देने में वर्षाई की संदी का क्या मैता हुथा यह कैसा कुश्चन है जो बार-बार पुछा भी जाता है इस पर्टेकल संदी से और एक ऐसी संदी है जो भूद परशित है यहां से क्यूश्चन है कि आया तो आपके पास इसके पॉइंट होगे आगे आकार दिया था यह बुडरो विल्सन के चोदा सित्रिया बासन के सिद्दानतों पर आदारित थी जिसमें पूरी तरह से निसस्तिक करण के द्वारा प्शवशासन और अंतराश्टेसांती वैस्ट्रक्षा स्थापिट करने में बल दिया गया था इसकी परशूमिया आप बारे में बताते हुए आप इसकी पर जिकर कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं पूछा क्या गया है मैं तो है तो आए उसे ठीक्ली धारण उसमें क्या लिख सकते हैं कि यह संदी द्वारा युरोप के मानची तक का अपना दिदान करते हुए कुछ नए राज्यों का निर्बांट किया गया और कुछ अन्ने छेतरों का विस्तार किया गया इसके तहर जो है जर्मनी को अपने छेतर को यान जर्मनी को अपने कुछ एतर किसी को देदेगा और उसके पार अन्य तरीके के उसके पर प्रेशर क्रियेट कियेगे तो वह भी हम जानेंगे राष्ट संका गठन इस संदी द्वारा जो है सामुईक सुरुक्षा और निसस्तिकरण के माध्यम से बहुष्चे जो युद्धों को रोकने के उदे और उनके अंदर एक ऐसा हो कि इनसे बदला लेना है तो वह चीज़ ऐसा किया गया था मंगर आपको बुस्ता है उसको रोकना है और वो पॉइंट तो पॉइंट जिए लिखते चलना है जो इंपोर्टेंट है जो कुछन पुछे गया है उदर ही लेना है आगे पढ़ते है आगे क्या क्या कि जर्मनी पर कठो सर्तों को आरूपित करना ये थी असली जड़ दिवित्ते विश्यूत की और ये कैसा संगटन बनाएगा कि ये रोकेगा उसने तक कराई दिया ये जीटी है आगे पढ़ते हैं इसके बारे में जानते हैं कि कौन-कौन से सर्ते थी जो ज जर्मनी करेगा और अपनी सेने और आरती सक्ति पर परतिबन लगाने के लिए मजबूर उसको किया गया कि नहीं तो आप अपनी आरती सक्ति को बढ़ाएंगे और नहीं आप अपनी सेने सक्ति को बढ़ाएंगे दोने पर परतिगन लगा देगा इसमें यूद अपरादों के लिए जर्मनी के साथ साथ जो है कैसर विल हैं सेकेंड पर मुगत्मा चिलाने के लिए कहा गया था इसके साथ साथ उनके यूद और अपराद बहुत अनुच्छेद सामिल किया गया जिसमें जर्मनी के यूद सुनु करने के लिए पूरी तरह से उसको जिग्मेदार ठ्रह देगा कि यूद जो है आपने ही स्टार्ट किया गया है इसलिए पूरा ठेरा आप पर दे जाता है इससे मितर देशों को यूद के नुकसान की छतिपूर्ति करने के लिए क्या गया कि जो भी हमारा नुकसान हुआ है पैसा दीजिए एक तो कंट्री की हालात पुरी हो उससे मांगा जाए तो आप लोसाना नोहमत चीज़ है ऐसे ऐसे सट्टे की जो बहुत तरमा था राष्टवाद का उद्धे इस संदी ने केवल लंकठीत राज्यों के बीच जो है राष्टवाद और गोरों की भावना बनाए कि हम जित गए हम गोरों साली है राष्टवान की भ इससे जर्मनी के लोगों में उत्पन होने वाले जो आप रोज थे जो फिटलर था नाजी पालिटी के उदे है तू आधार किया गया जब आप रोज पहले सही है उसने चिंगार दी थी आपने उस आप उसको बढ़ाया था आगे बढ़ते हैं आप देखते हैं किस तरह के पॉइंट्स आप देते हैं कि क्या महतव थे तो वो चीज़े आपने इस बढ़ाये जर्मनी की साहने समता को पंजबर करने के लिए उसे अपने इस तरब बलों को उबयापक अस्तर पर कम करने के लिए मजबूर किया गया तो आप निसकर्स कैसे लिख सकते हैं वो जो है विस्त जो है ववस्ता को आगार देने में वर्साई की संदी महतवपूर्ण योगदान था यह जो संदी है करुणा और देशों के बीट में संबंद को बहाली और दिरिकानिक अस्तर तक शांतिशनुशित करने की इच्छा के इतर भै क्रोध पर आधारी थी इसको पुड़ी चीज़े को ही चेज़ कर दिया वो देख रहे हैं आपको अग्रोस बढ़ जाएगा और वो चीज किसी के अपर की देई है राष्टमात आप दिखा रहे हैं उसने क्या किया देवित्य विश्त को जनम दे लिया तो ऐसे आप अपनी निसकर साब लिख सकते हैं तो हमारा यह परियास आपको कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट कीजिएगा वीडियो को लाइक कर देजिएगा वीडियो जो है उन लोगों तक पहुचा दीजिएगा जिनको इस चीज़ की जरुत है थैंक्स पूर वाचिंग धन्यवाद